है नमस्कार अज हम भी पार्ट सेकिंड के इंड्र सुप्त का अध्यन करेंगे इंड्र रिग्वेड के 33 देवताओं में से सबसी महत्वपूर्ण देवता माना गया है यह अंत्रिक्षिस्थानिय देवता है आर्यों का रास्ची देवता और युद्ध में विजे प्रदाता देवता के रूप में यहार प्रसिद है इसने अनेक असुरों बल शंबर अही आधी का साहार किया और सभी रूपों को उनके अर्ट्याचारों से मुक्ती दिलाई यह अपने वज्र से राक्षसों का साहार करता है इंद्र के शारेरिक सवरूप का भी सुंदर चितरण मलता है वज्र बाहू वज्र हस्त शू शिप्रह आधी और विशब सोमपा आधी इसके विशेशने सोम्रस का पान करती यह अपने शत्रूं का अश्युर का सहार करता था लगबग 200 सुप्तों में इंद्र की इस्तूति की गई है रिगवेद में जितना महत्वपुन स्थान इंद्रित का था उतना ही बाद के समय में पौरानिक काल में भी इनका महत्पर रहा वर्षा के देवता के रूप में तेविप्रतिष्ट्टे ही स्वर्ग क के धिपती देवता स्वर्ग देव या स्वर्ग राज के रूप में भी रसिद्ध हो गये इंद्रसुंति रिगवेद के दूसरे मंडल का सुुक्त है बारवा सुप्त है इसके देवता इंद्र है रिशी पहला मंत्र इस प्रकार है यो जात एव प्रत्मो मनस्वान देवु देवान प्रतुना पर्यवूशत यस्च शुश्मात रोधसी अभ्युसेताम निर्म्रस्यमैना सजनास इंद्रह दिशी गृत समत इंद्र देवता के सहसिक कारियों वीर्टापुण का उलेक करते हुए कहते हैं यह जो इंद्र देवह देवता दिविगुनों से युक्त देवता प्रत्मो मनस्वान सभी देवताओं में प्रमुख प्रधान मनस्वान बुद्धिमान मनस्वी देवता जात एम उत्पन होते ही देवान प्रतुना परिभुशत उत्पन होते ही जिस प्रमुख और मनस्वी देवता ने देवान अन्य देवताओं को प्रतुना परिभुशत अपने पराक्रम से, अपने सामर्थि से पडिवूशत सुशोपित किया, व्यबुशित किया, यस्य सुश्मात, रोधसि, अभी सेताम यस्य सुश्मात जिसके पराक्रम से, जिसके बल से, और निम्नस से महना नेत्पत्व की महत्ता से नेत्पत्व के महत्त्व से रोध सी अभ्यसेताम जूलोंक और प्रत्वी लोग अभ्यसेताम कापते हैं जनासर ही लोगु से इंद्रह वह इंद्रह है यहां रिशी गृत्समद के विशे में एक अंतर कथा प्रचलित है कि रिशी गृत्समद ने इंद्र का रूप धारन कर लिया था इसलिए सभी राक्षस इंद्र समझ कर उनका वद करने के लिए उनके पीछे बढ़ गए तब इंद्र को विविन विशेष्टाओं से युक्त बताती हुवे रिशी गृत्समद ने राक्षसों से कहा कि वह इंद्र है ऐसी जी विशेष्टाओं से युक्त पराक्रम शाली वह इंद्र है मैं इंद्र नहीं हूँ इस प्रकार से अपने कारणों की उन्होंने कि उनके साहष और पराक्रम के प्रती रोध सी अर्धा दियुलोग और प्रत्रत वीद्र कर्द्र कीनिवासी नित्मस तक होंकि आगुमन करती थे और ल्यत्रत्व संपण्व्ञाध्य संपुर्ण ब्रह्मान किके शाशक की की में इंद्रदि Вас्मितは कहे गए हैं यहां रूद सी वैदित प्रयोगी प्रत्मा दिवजन का रूप है दिव लोग और पच्वी लोग का सयुक्त नाम है यहां देव शब्द की विद्पति आस्कन की है देवु दानाद दूदनाद दीपनाद वाजु दान शीले दोतन शीले है और देवु कुमान स रूप वाला है उसे देव कहा जाता है सजनासा इंद्रह चौथे चरण की जो यह पंक्ति है वह सभी मंत्रों में आई है अंतिम मंत्रों शोड़कर जनासा भी प्रत्मा बहुवजन का वैदिक प्रयोग है तो यहां इंद्र के महिमा शाली शाशक के रूप में महिमा से जो लोग और प्रत्वी लोग भी जिसकी महत्ता जिसके पराक्रम जिसके बल की प्रतिनत मस्तख है ऐसा मैमामय और पराक्रम शाली इंद्रका प्यक्षित यहां किशी के समगते प्यालित दिया है दूसरा मन्तिस बगार है यह प्रिथी विम व्यत्मानाम आद्रिहद यह पर्वतान प्रकुपीतान अरमनाथ यू अंत्रिक्षम विममे वरियो यूध्याम इस्तबनाथ प्रजनास इंद्र है इंद्र के सहा सिक्कारियों का वर्णन करते हुए दिशिक्रिस समत्याते हैं यह जिस इंद्र ने व्यत्मानाम प्रित्विम अद्रिहद व्यत्मानाम कमपन करती हुई कापती हुई प्रत्विम प्रत्वी को अद्रिहद सुष्थर किया सुधर किया यह प्रकुपीतान पर अमन करते हुए इदर उदर उड़ते हुए परवतान परवतों को रहमनात सैमिक किया तंतुलिक किया निवंदृ किया रोका यो वरियर अंत्रिक्षम विम में जिसने वरियर का क्विशाल विस्रित अंत्रिक्षम अंत्रिक्ष का विम में निर्मान किया यो ध्याम इस्तबनात जिसने रूलोक को सबनात इस्थिर किया जनासह के लोगों सर इंद्रह वह इंद्रहे यहां इंद्र का शाशक और नियन्ता रूप प्रतिवादित किया गया है रिशी के द्वारा समस्त ब्रह्मान की समस्त वस्तों को उन्होंने सूव अवस्थित किया प्रत्वी को परवतों को अंत्रिक्षक और जूलों को सभी को सैमेत नेमित किया सो इस्थिर किया प्रतिविम व्यत्मानाम से यहां शष्टी उत्पति के पुर्व की अवस्था का आभास होता है जब प्रत्वी आपका गोला थी और उसमें एक विस्पोर्ट हुआ करते थे इसलिए प्रत्वी को कमपनशी लगा है और परवत भी पहले पक्षिधारी थे और इधर उधर धमन करते थे इससे संपुन लोगों के निवासियों को तुड़ा होती थी तो उनके निवेदन पर इंद्र ने अपने वज्रसी परवतों के पंख काड़ दिया और उनको एक इस्थिर किया सूववश्थित दिया तो समस्थ लोकों का निर्माता संपुन निर्मांड को इस्थिर करने वाला यहां इन्दत्रत अदिवजिघ किया गया है यहां व्यत्व और कुप व्यत्वानाम और प्रकुपितान में व्यत्व और कुप धातूं का प्रयोग हुआ है व्यदिक काल में व्यत्व और कुप धातूं का अर्थ इस परकार से था व्यत्व धातू का अर्थ कापना और कुप धातू का अर्थ गती शीलता था लेकिन लौकिक सल्सकित में इनके अर्थ परिवर्थित हो गए व्यत पीड़ा अर्थ में और कुपधातु कुरूध अर्थ में प्रयुक्त होने लगी प्रकुपितान अरमनाग या नग के आगे अस्वर आया है इसलिए नग को अनुस्वार हो गया है ये वैदिक संधी है व विश्रकार से जनास अभी वैदिक रत्मा वहुवचन का रूप है तीसरा मंत्र विश्रकार है योग हत्वा अहिम अरिनात सब्त सिंधून योगा उदाचत अपधा बलस्य योग अश्मनोग अंतर अगनिम जजान संप्रिक समत्सू सजनास इंद्रह या अही और बल राक्षअ का इंद्र ने सहार किया है प्राग्रमे जरूप स artists इन्द्र ने अहिम हत्वा अही नामक असुर को मार कर सब्त सिंधून अरुणात सब्त सिंधून साथ जलदाराओं को अरिनात बहाया प्रवाहिट किया क्यों जिस इंद्र ने बलस्य अपधा बलसे बल नामक राक्ष्रस की अपधा रूफा से गा उदाचत कायों को बाहर निकाला यह अश्मनोह अंतर अगनिम जजानः जिस इंद्र ने अश्मनोह दू पत्थरों के अंतह बीज में से अगनिम जजानः अगनी को उत्पन्य किया सम्मत्सु संव्रिक सम्मत्सु युद्ध में संव्रिक सबका सहार करने वाला विनाश करने वाला जनासर ही लोगु संद्रह वह इंद्रहे यहां अही राक्षस्ता उलेक किया गया है अही को ही रत्वित कहा गया है सरकुषदश इसका आकार है इसलिए उसे एई कहा गया है इंद्र ने अपने वज्र से अही राक्षस का सहार करके जलधाराओं को बहने के लिए उन्मुक्त किया था अही जलों को आच्छा जित करके रहता था यह अकाल को करने वाले राक्षस के रूप में भी प्रसिद्ध सब्सिंदून तायर ने किया है सामने जलधाराएं और गंगार दी साथ नदियां बल राक्षस की विशय में भी एका जाता है कि बल राक्षस ने आर्यों मतलब गायों का चौर असुर था आज्वों की गायों को उसने चुरा लिया था और उसे अपनी गुफा में केट कर तब आजयों की प्राइपना पर इंद्र ने इस राक्षस का ज़हार कर गायों को उन्मुक्त किया था साथ ही इंद्र को यहां अगनी के उत्पति करता की रूप में प्रतिवादिक किया है दो पत्थरों के बीच में इस ने अगनी को उत्पन किया मैकडोनल्ड के अनुसा दो बादनों की बीच में विद्युद अगनी को इस इंद्र ने उत्पन किया था क्योंकि वर्षा का दिवता इसलीए यहां अगनी का अर्थ विद्युद अगनी माना गया है युद्ध में वो सबका सहार करता था युद्ध के लिए आलिः विजय प्राप्त करने के में प्रसिद्ध रूप से कतिवादिक किया है जनासा जनासा इंद्र है लोगों में इंद्र है जनासा प्रपुरोप्त पतार से ही उमें पड़ी लिखनी है जनासा व्यदिक संस्कित प्रथमा बहुचंता रूप है धन्यवाद